हेलो गाइज वेलकम टू लर्निंग वाविट हमारा आज का टॉपिक होगा नेक्स जो हमारा इस लेबस में टॉपिक था कल का टॉपिक था हमारा सोचलाइजेशन प्रोसेश जो की बहुत अच्छे से हमने आपको समझा चुके हैं उसके पर वीडियो बना चुके हैं अब ने बसकी शोशल कुल्चिलर थेउरी तो स्टाट कोते हैं हमारा आज का टॉपिक लेट स्टाटन तो यह है हमारा आज को टॉपिक थेवरी उफ सोचल क्ल्ट्टरल डिवलकमेंट रोविट्टर है जिसके लेब बयोव की अकॉर्डिंग तो बयोवक्त्ष की अच्छाइटिभ प्लेज़ स्पेशल रोल ऑफ कॉंट्रिबीशन इन एवरी टाइप ऑफ डेवलपमेंट इन दी चाइड सो वाइगाउट की के अकॉर्डिंग जो सुसाइटी हमारी बहुत ही स्पेशल बहुत ही अपना एक खास रोल प्ले करती है एक बच्चे के डेवलपमेंट में अपना बड़ा कॉंट्रिबीशन देती है हर तरह के डेवलपमेंट चाहिए वो फिजिकल हो चाहिए वो इमोशनल हो कोगनिटिव हो कोई भी डेवलपमेंट हो सम्में अपना रोल प्ले करती है क्या सुसाइटी the kind of facilities available to the child from the society development will be the same जिस तरह की फैसिलिटीज एविलेबल होगी ब अगर वहाँ पर playgrounds है बच्चों के अलत फिजिकल वो जिम वगरा है ओपन जिम साथकल जो होता है वो है अलग-अलग sports है तो उन बच्चों का फिजिकल डवलपमेंट काफी अच्छा होगा जैसा कि society उन्हें प्रवाइट करेगी उसी तरह से उनका फिजिकल डवलपमेंट होगा society उन्हें जिस तरह का वो देगी इन्वाइबंट उसी तरह का उनका डवलपमेंट होगा तो यही मानते है हमारे वाइग उच्ची वाइग उच्ची ने कुछ इंपोर्टेंट स्टेजिस दी है शोचल करेक्ट वाइग उच्ची के फॉलोइंग स्टेजिस अफ सोश इसाटा पैदा होता है रेंज उच्चल कोंटेक्ट के इसे वह को दो कुंक आठीच इन्विटेय इन पाल्ट व्यूजस होती है वह बहत ज्यादध के तो कितनी होगी फेंटेश ब Comics थेंग उन पाल ने इस च्छम upward की फॉट अइन्ट उसक्टिस इwen फिस गलग न मंने relevant ु और जो living thing है and non living thing है उसके बीच में difference नहीं कर सकता अगर उसके side में हम लोगों ने पिलो रख दिया है तो उसे पता नहीं चलेगा कि वो living है, जीवित है या जीवित है, non living है उसे समझ नहीं आएगा, बच्चा selfish होता है, मतलब उसे धूद्च चाहिए है तो चाहिए है, फिर वो रोएगा, कुछ भी करेगा, रोता ही रहेगा जब तक उसे दूद्च नहीं मिला, वो उसे समझ नहीं आएगा कि वो उसे किस reason से नहीं मिल रहा है बट उसे चाहिए ही होगा, वो selfish होता है बच्चा, infantilism में next है हमारी childhood, starts going to school बच्चा बच्चा childhood stage में आ गया, और school जाना उसने start कर दिया है now their social contacts become detailed, उसका जो social contact है वो detailed हो जाएगा कहा तक होगा, उसके neighbors तक होगा, जो उसके school में teacher होगी उसके class teacher होगी वहां तक होगा, school में जो बच्चे होगी वहां तक होगा, तो detail हो जाता है उसका next stage is adolescence, sorry guys, adolescence, gender consciousness gets intense, active member of the group and social scope become extremely wide in this stage में जो हमारा opposite gender होते हैं उसकी तरब ज्यादा attraction होते हैं, ज्यादा intense feelings होती हैं उसकी तरब और जो हमारी active member होते हैं अपने group के जो हमारा friends group होता है, जो हमारा group होता है उसके active member बनते हैं social scope बहुत ज्यादा extremely wide हो जाते हो हम लोग कोशिश करते हैं और ज्यादा से ज्यादा हम लोग अपना social group है वह बढ़ा करें some important terms हमारी कुछ important terms से देख लेते क्या है वह फर्स्ट है zone of proximal development यह topic हमारे काफी सारे एक्जांस में पूछा जा चुका है चाहे वह सीटर्ट हो एच्टर्ट हो या फिर के बेस हो ज्याद के बारे में काफी एक्जांस में पूछा जा चुका है तो पढ़ते हैं इसके बारे में the distance between the actual development level has determined by independent problem solving and the level of potential development as written by through problem solving under adult guidance or collaboration with more capable peer यह पूरी एक definition zpd की इसमें क्या वो लग है distance between the actual development actual development बच्ची की क्या होगी जैसे उसे हम लोगों ने एक लाइन लिखने के लिए बोल दिया particular लेकिन उसे ए बी से उसे सिफ words पता है उसे words आते बनाने लेकिन उसे पूरी लाइन लिखने नहीं आती है तो जो वो words बनाने उसे आते वह उसकी actual development है उसे कितना आता है और level as determined by independent problem उसे खुद solve वो कहां तक कितना solve कर सकता खुद से उसकी एक problem वो खुद से जितनी 50% वो solve कर सकते तो उसकी actual development है and the level of potential development as determined through problem solving adult guidance कोई भी adult guidance हो मतलब कि जो वो problem है 50% वो solve कर चुगा 50% और solve करने के लिए उसे जो guidance चाहिए वो होगी adult guidance और वो जो help करेंगे जिसकी जो मतलब जो बच्चा solve करेगा उस problem को तो वो पूरी उसकी जो zone होगी जिसके इसके अंदर हो किसी की मदद थोड़ी सी help लेकर solve करेगा वो होगी zone of proximal development ठीक है चाहिए वो in collaboration with more capable peer हो मतलब किसी भी peer group हो या फिर कोई उससे बड़ा हो किसी के भी साथ हो सकता है यह अच्छा सा समझने के लिए है कुछ हमारा जैसे हमारी इसमें lower limit और upper limit लोवर लिमिट क्या होते है level of problem solving reach down different task by the child working alone जब एक बच्चा जो different task होता है खुद से उन्हें solve problem को solve करता है अपनी तो वो उसकी actual level है actual development है जो कि उसकी lower limit होगी बच्चे की lower limit upper limit क्या होगी उसकी जब वो किसी की help से solve करेगा तो यह पूरा हमारा ZPD है यह हमारी lower limit जब वो उसकी actual development जो है वो खुद से जितने solve कर सकता 50% यह हमारी 100% है जो की बच्चा किसी की help से solve करेगा वो ही उसकी upper limit आपको यह समय आगे होगा lower limit and upper limit यह देखिए can do independently जो बच्चा खुद से कर सकता है 50% वो अपनी problem खुद से solve कर सकता है तो होगा can do independently इसे ZAD भी बोलते हैं ZAD zone of actual development यह term काफी जगा यूज होती काफी जगा यूज नहीं भी होती इससे confusion हो जाते ही ZPD में तो इसलिए हम लोगों ने यह हम लोगों ने भी नहीं लिखे यह आप लोग एक बार इससे चांद सकते है कि ZAD होता है can do independent जो बच्चा खुद से कर सकता है actual development जो होती है then होता है हमारा zone of proximal development can do if guided जो उसे guide किया जाएगा जो उसे help provide की जाएगी वह होगा ZPD के अंदर can't do if even if guided अगर छोटा बच्चा हम लोग उसे बोले कि कुछ अच मतलब कुछ बड़ा काम करो और फिर कोई essay लिखो nursery class का बच्चा तो वह तो करी नहीं पाएगा ना तो वह उसकी तो ZPD हमारा कहा तक होता है जब तक वह guidance के मदद से थोड़ी से help थोड़ी से push की मदद से वह उस problem को solve कर पाए तो वह होता उसका ZPD zone of proximal development यह है हमारा more knowledgeable other more knowledgeable other क्या होगा MKO MKO भी हमारा ZPD के अंदर ही आता है लेकिन अंदर कैसे आता है यह समझ लेते हैं The concept of the more knowledgeable other is quite simple and fairly self-explanatory The more knowledgeable other is someone who has a higher level of knowledge than the learner More knowledgeable कोई भी वह person हो सकता है जिसे उस particular problem के बारे में या उस चीज के बारे में उस person के बारे में उस problem जो भी learner है उससे ज्यादा आता हो वह कोई भी हो सकता है उसकी side पर जो बच्चा है उसका peer group को कोई member हो सकता है उसकी teacher हो सकते है उसका जो नेबर्स अगर उन्होंने कुछ help किये तो वह हो सकते है और प्रोवाइजबर क्रिटिकल काई डैन्ज एंड इंड्रक्शन इंस्ट्रक्शन दूरिंग दूरिंग दस सैंसिटिफ लर्निंग की और पीरियेंग जो हमें प्रवाइड करेगा एक guidance एक instruction जो भी हमारी problem है जो हमारा sensitive learning period मतलब की जो हमारा learning period चल रहा है समझ लीजिए अगर मैं learner हूं और मेरा sensitive learning period मतलब कोई problem है और मुझे मुझे सामने से कोई थोड़ा सा push करेगा थोड़ी help लगा रहे जैसा हम एक डॉंपल ले सकते हैं जैसा कोई घ्र गर यह वह भ्लॉक्त। लगा रह रहा है ठीक है। बच्चे एक ही कलर टे व हो pink, pink blocks लगा रहा है बच्चा उसने सबसे पर एक green रख दिया तो चाकर चाहँ करेंगी पॉइंट आउट करें कैसे मदर उन्हें बोलेंगी कि इस पूरे ब्लॉक की बीडिंग है आप उसे देखो क्या वही कलर है वो जो अपने उपर लगा है तो बच्चा देखेंगा अबसर्ब करेंगा फिर बोलेगा नहीं वो कलर नहीं है वो हमारा जो सब है नीचे वो पिंक ह उपर जो मैंन लगा दिया वो ग्रीन है वो उसे निकालेगा और वो उसे दुपारा से पिंखी लगाएगा तो यह हुई मदर ने हलका सा पुश किया गाइड किया वो थी जो मदर थी वो थी MKO और जो बच्चा था हमारा वो था लर्नर और जो उसकी ZPD था उस जोन में अगर कोई बच्चा खुज से कुछ करने के कैपेबल नहीं है कुछ नहीं कर पा रहा तो चाहें वो फिर किसी की असिस्टेंस से कोई भी स्केल इंस्ट्रक्टर हो उसकी असिस्टेंस से वो टास्क को परफॉर्म कर सकता है इसली तो यह ता हमारा M.K.O. ओन लोजिबल अध थार्ड है हमारा स्केल फॉल्डिंग यह भी बहुत इंपोर्टेंट टाम है स्केल फॉल्डिंग भी एक्जाम पॉइंट अब व्यू से इंपोर्टेंट होगी प्रवाइडिंग टेंपरेरी सपोर्ट तु स्टुडेंट लेंग यह ता कि बच्चा खुद से यह नहीं हमें कुछ भाइड है हमे कोई प्रॉब्लम आहा है और किसी नामने फिन्पोर्स किया हमें पुष्च किया हलका सा देन उसके बाद अगर हम वह हमेशा ऐसे ही करता रहेगा तो हम तो कभी self-reliant हो ही नहीं पाएंगे ना हमें हमेशा help की जरुरत पड़ेंगी किसे ना किसी ही तो वही चीज है हम एक बाद सपोर्ट प्रवाइड करते हैं लेकिन ऐसे नहीं कि हमेशा करेंगी जिससे वह अपना self-reliant ना हो तो यह था म अब हमारा आ जाता है language and thought पर जो हमारे पाइग उन्हों ने बात कि है language की language उन्होंने दो बताई है mother and mother tongue and official language mother tongue वह language जो उसके आसपास बोली जाती है जो उसकी mother बोलती है जो उसकी घर में बोली जाती है बेसिकली इंडिया में हिंदी है एंड सेके ने ओफिशल लेंग्विज ओफिशल लेंग्विज मतलब जो एक बच्चा बड़े होकर सीखता है अपनी mother tongue से second language ये कोई other language सीखता है और communicate करने के लिए जैसे इंडिया में हमारे second language या बोल सकते English है क्योंकि हम लोग English में किसी से भी बात कर सकते हैं जो अगर कोई person है बहार सो जो मतलब कोई Tamil से है Tamil person है मतलब तो तो तमिल बोलेगा ना और आजकल तो ऐसा है अगर उसे तमिल आते होगी तो उसे इंग्लिश भी जरूर आती होगी और हमें हिंदी आती और Do Leng Important तो 2 लेंग्रिज हमश्त करती है तो हम लोग उसे English में बात कर सकते है कि पिश से टौन टाइपक साथ कर सकते हैं सब्सक्रीकर आपक कर सकते हैंov Types of speech हमारी वा कर मित खूर की ने आ हुछ ओर जैउट की ने तीन तरह की speech बोल रहत है जो कि वो नहोंने वोला शोशेल स्पीच प्राईबिड करता हैं है, और बच्चे प्राईबिड सानों के लीजें, तो थो यह fig उद्वू तने प्राणियों नहीं được हुए यह बहुत इंपोर्टेंट है जो आगोची ने दिया एक्जाम से पूछी जा चुकी है मतलब बच्चा खुद से बात करता है वो खुद को समझाता है उसे कुछ बात करने उसे कुछ प्राब्लम सौब करने होती तब भी आपने देखोगा कुछ सारवेचे मन मन में बोलते है एक एज तक प्राइवेट स्पीच हमारी चलती है अगर उस एज के बाद भी हमारी प्राइवेट स्पीच स्टार्ट मतलब वह कंटिन्यू होती रहती है तो इसका मतलब कुछ यह ठीक नहीं होगा अगर हम उसके बाद भी प्राइवेट स्पीच अपनी कॉंटिन्यू रख इस और प्रइवेट्र स्पीश दिमनेश कि पर से साथ साल के बास्याय थिक नाइक हो जाटेए मेनिक सुनाेगा मन में खुद से बात करता है न उसके प्रॉबर स sail ये घता हुआ ही आरे कुछ प्रॉबलम्स स्पीश नाज़े को पास हो जाते हैं नक्ने कि इस को सुनाई इस स तक चलती रहती है हम लोग तीरे अमन मन में खुछ से बाते करने लगते हैं कभी कभी वी तो एककम सब सेल्फ रगुलेटिंग फॉंक्शन के हमारी सेलेंट डिनर स्पीच हुई यह टाइग्रम देखें सब वाइगॉट्स की बेसिक आइडिया था हमारा लेंग्विज फॉट्ट को लेकर हमारा लेंग्विज जहां बच्चे जब कुछ चाइल्फूड में आते हैं इन फैंक से स्टार्ट होते हैं तो उनका लेंग्विज अलग डेवलप होती हैं उन्हे लेंग्विज फॉट्ट मैच करने लगता है जो वह सोस्त है थॉट्ट जो उनके होते हैं वह सब लेंग्विज में करके वह लोग हमें बताते हैं हमें शोग करते हैं हमें बताते कि हैं जो उनके फॉट्स हैं और यह लेंग्विज के तरू एक्स्प्रेस करते हैं अपने इसे भी इन सब की बात किये तो इन सब में डिफ्रेंस जाना बहुत जरूरी है क्योंकि इन दोनों में अगर हम लोग कन्फीज होगे तो हम लोग का एक मार्क तो ऐसे ही गया तो प्याजे न बात किया प्री शोशल स्पीच की और आग्वॡ की ने सेम वही चीज को बोल लिया स्चोल के सभाइस के और ऊसे बात करना चाहिए वो घर कहो बाख कहो हर क szczी से बात करना वह ए प्याजी ने उससे बोला practicing speech कि बच्चा बात करना start कर देता है है की इसिता है लो पुछी तरह चीज को डबलप कर लेता है वह नहिति हो समझ ज़ाध किससे क्या बात कर नहीं है तन उसके शोट वह जाते लेकिन उस पहले प्रिशोषणिख जो कि वायगाजिख शिद्की ने बोली ये शोशलाइब स्पीच, नेक्स्ट है इगो सेंट्रिक स्पीच, वही पर हमारे वायगोद्सकी ने बोलाया इसे प्राइवेट स्पीच या कॉम्युनिकेटिव स्पीच, प्राइवेट स्पीच में हम खुद से बाते करते हैं और यही旦 इस चीज उसने बोली प्याजे ले इगोषेंटरिक स्पीच, सेम तिंग शोषल पहले प्रिशोशल ती अब शोशल स्पीच आ गई है जो हम लोग सीख जाते हैं बात करना और यह इनर स्पीच इनर जो हम लोग यह थे हमारी प्याजोर वाइगोज की कैसे कैसे अलग है एक दूसरे से कोई स्पीचिंग रेकमेंडेशन सब्सक्राइब सब्सक्राइब टो हमारा फरस्ट है एक तर Sciondय प्रोटि में करो जो हम लोग से development जो भी हम उसे help provide करते हैं उसे कोशिश करो वह पूरे उसे develop कर ले उसे आगे से ज़रुद ना पढ़े उस help की उसे assist करो अच्छे से next है provide just enough assistance सिफ थोड़ी सी enough इतनी की वह कर ले यह नहीं कि उसके पूरा task आप खुद ही कर लो या फिर उसे पूरा task बता दो या फिर सब खुद कर लो ऐसा उसने कुछ नहीं बोला उसने बोला थोड़ी सी बस उसकी help करो जस्ट अब पुश थर्ड है use more skilled peers as teachers जो उसे ऐसे peers को यूज करो उसी की age group के उसी की age के other peers को यूज करो as a teacher जो उससे ज्यादा skilled हो जोने उस topic पार में थोड़ो सा पता हो उन्हें यूज करता कि उनके thoughts वो अपनी language में उस दूसरे को भी समझा सके लास्त है encourage private speech self regulation एक यह private speech important भी है एक तरीके से हमारे उन्होंने बोल प्याजी ने भी private speech को important बोला वाइगोज की ने कि बच्चा आपने thoughts को express करना सीखता है इस तरीके से उससे समझ आता है वो खुद को खुद के emotions भी control करना सीखता है इस तरीके self regulation खुद के emotions control करना तरीक करना खुद को वो सब सीखता है इससे तो यह थे हमारे वाइगोज की पूरी थेओरी ठीक है तो यहां पर हमारी ठीक होती है अब कल हम मिलेंगे दुबहरे से अपने next topic के साथ जो कि हमारे सीटर्ट का next topic हो ऐसी हम लोग दिर दिर अपने पूरा सीट टूटाउज ना